सभी छात्रों का स्वागत है हमारे YouTube channel ITI job tak में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए जो हीरो मोटरसाइकिल की कंपनी है उस कंपनी में भर्ती निकली है, तो उसी की जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को मैं देने वाला हूं। तो जिन बच्चों को जॉब की आवश्यकता है, जॉब की तलाश है, वो इस वीडियो को लास्ट तक देखें, बिल्कुल भी आप लोग स्किप ना करें। मोबाइल नंबर वगैरह, कहाँ जाना है, क्या सैलरी मिलनी है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको वन बाई वन में आप लोगों को देने वाला हूँ। आप लोग जो वीडियो को स्किप करेंगे तो आप लोगों को जो पर नॉलेज है वो आप लोगों से छूट जाएगी, फिर आप कमेंट में या फिर वहाँ जाकर आप लोगों को दिक्कत समस्या रहेगी। सर आपने पूरी वीडियो को देखें, क्या क्वालिफिकेशन है, क्या सैलरी है, मैं पूरी इन्फॉर्मेशन वन बाई वन आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूँ। और जो बच्चे नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। काफ़ी सारी जॉब की अपडेट मैं आप लोगों को यहाँ पर डेली देता रहता हूँ। चार से पाँच वीडियो आप लोगों के लिए डेली आती हैं। तो जिन बच्चों को जॉब में रियल में आवश्यकता है, तो जॉब की तलाश में इधर उधर घूम रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। दोस्तों, ये जो हीरो मोटोकॉर्प कंपनी है वो कैंपस प्लेसमेंट के through on roll job permanent आप लोगों को कंपनी में भर्ती की जा रही है। तो जिन बच्चों को परमानेंट इस कंपनी में जॉब करनी है, इस कंपनी में आप लोग जो जॉब के लिए अवश्य अप्लाई करें। और सभी सुविधाएं, मेडिकल की सुविधा, इंश्योरेंस की सुविधा, खाने की, रहने की, जो कैंटीन वगैरह, वो फुल फैसिलिटी आप लोगों को इस कंपनी में मिलने वाली है और कोई भी दिक्कत समस्या नहीं रहती है। हीरो मोटोकॉर्प इंडिया की सबसे नंबर वन, वर्ल्ड की मान लीजिए, वर्ल्ड की नंबर वन मैन्युफैक्चरिंग मोटरसाइकिल बनाने वाली कंपनी है। काफ़ी अच्छी कंपनी है। जिन बच्चों ने काम किया हुआ है आप उन बच्चों से जानकारी ले सकते हैं, और नहीं किया हुआ है तो आप लोग जो कंपनी में इंटरव्यू देने जाएँ वहाँ आप लोगों को तब पता चल जाएगी कैसी कंपनी है। ठीक है, मेरे बताने से क्या होता है, आप लोग खुद जानकारी कर लीजिए। काफ़ी अच्छी कंपनी है और जो भी बच्चे जाना चाहते हैं इसके कैंपस प्लेसमेंट कंपनी के द्वारा परमानेंट जॉब के लिए लगाया जा रहा है। आप लोग जो जाके इसमें इंटरव्यू दे सकते हैं। दोस्तों, कंपनी का नाम है हीरो मोटोकॉर्प लिमिटेड। ठीक है, तो ये आप लोगों को एफटीई और अप्रेंटिस दो पोस्ट के लिए कंपनी में भर्ती है। जो बच्चे एफटीई करना चाहते हैं एफटीई कर सकते हैं, और जो जिन बच्चों को अप्रेंटिस करनी है हीरो कंपनी में तो वो अप्रेंटिस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोनों के लिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया है, वो वीडियो में पूरी आप लोगों को जानकारी देने वाला हूँ, इसकी बिल्कुल भी ना करें। पूरी जानकारी आप लोगों को फ्री मिलेगी। दो से चार मिनट आप लोग जो वीडियो देख लेंगे तो कुछ नहीं बिगड़ने वाला, आप लोगों को जानकारी पूरी हो जाएगी। हरिद्वार में इसका एक प्लांट है उत्तराखंड में, उस प्लांट के लिए कंपनी में भर्ती है। तो जो बच्चे हरिद्वार में सिलेक्शन होगा तो हरिद्वार में उन लोगों को काम करने के लिए आप लोगों को रखा जाएगा। ठीक है, हरिद्वार उत्तराखंड में आप लोगों को कंपनी काम करने के लिए हायरिंग किया जा रहा है। इसमें मंथली सैलरी आप लोगों को बाईस हज़ार तीन सौ अड़तालीस रुपये आप लोगों का सीटीसी रहेगा एफटीई वालों का। ठीक है, जिन बच्चों को एफटीई पोस्ट पे अप्लाई करना है तो उनको बाईस हज़ार तीन सौ अड़तालीस रुपये आप लोगों को सीटीसी मंथली कंपनी की तरफ से मिलने वाला है। अप्रेंटिस वाले, यदि अप्रेंटिस के लिए आप जॉब अप्लाई करते हैं तो उसको सोलह हज़ार नौ सौ चौंतीस रुपये आप लोगों का सीटीसी रहने वाला है। इसके बाद आपका फंड बीमा जो भी कटने के बाद जो भी कंपनी के द्वारा दिया जाएगा वो आप कैंपस प्लेसमेंट में बता देंगे। फिर भी दस से बारह हज़ार, बारह हज़ार के समथिंग तो आप लोगों को मिलने वाला है। दो तीन हज़ार रुपये आप लोगों को फंड बीमा का कट जाएगा। उसके बाद दस से बारह हज़ार रुपये आप लोगों को इन हैंड मिलने वाला है। सिलेक्शन प्रोसेस जो इस कंपनी में आप लोगों का रहेगा वो एक रिटन टेस्ट के थ्रू और एक इंटरव्यू के थ्रू। जो बच्चे रिटन टेस्ट क्लियर करेंगे उनका ही इंटरव्यू लिया जाएगा और इंटरव्यू जो छात्र पास कर लेते हैं उनको हैंड टू हैंड वहीं पर ऑफर लेटर दे दिया जाएगा या फिर आपको बता दिया जाएगा किस डेट को आपको कंपनी ज्वाइनिंग करनी है। पिछली बारी मैंने काफ़ी सारी वीडियो बनाई हैं तो उन पर काफ़ी सारे कमेंट मेरे को देखने को मिले हैं, सर हमारी अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हुई है, हमारा सिलेक्शन हो गया था, वहाँ पर हमारा टेस्ट हो गया, सभी चीज़ क्लियर थी, लेकिन हमें कंपनी की तरफ से अभी कॉल वगैरह नहीं आई है। तो वो सभी बच्चे जो है अपना वहाँ पर जब कैंपस प्लेसमेंट लगाने के लिए जो एचआर वगैरह की टीम आती है तो उनका मोबाइल नंबर अवश्य ले लिया करें, उनसे कांटेक्ट ताकि आप लोगों का बना रहे और आप लोगों की जो भी कंपनी की तरफ से आगे की प्रोसेस है उसकी जानकारी आप लोगों को मिलती रहे। ठीक है, तो आ, मैं जॉब की जानकारी तो आप लोगों को पहुंचा देता हूं, लेकिन आगे की काफ़ी काफ़ी सारी आ, समय का अभाव रहता है मेरे पास, समय की थोड़ा दिक्कत है, तो आप लोग जो मोबाइल नंबर उन एचआर वगैरह आपका इंटरव्यू लेते हैं तो अवश्य जिन बच्चों का सिलेक्शन हो जाता है वो अपना मोबाइल नंबर वगैरह और कॉन्टैक्ट करने के दो से चार नंबर उन लोगों के अवश्य लेकर आएँ, अलग अलग सर के आप नंबर ले आएँ ताकि आप लोगों को जो भी कंपनी में आगे की प्रोसेस हो रही है उसकी जानकारी मिलती रहे। ठीक है, तो आप लोग बिल्कुल ध्यान रखें, जिन बच्चों का सिलेक्शन होगा मोबाइल नंबर आप लोगों को अवश्य लेकर आना है। दोस्तों इस कंपनी में क्वालिफिकेशन जो है आईटीआई पास वाले बच्चों के लिए कंपनी में हायरिंग है। जिन बच्चों ने फिटर से आईटीआई की हुई है वो बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, टर्नर वाले जा सकते हैं, वेल्डर वाले, machinist, motor mechanic, diesel mechanic, tractor mechanic, electrician, ठीक है, trade only for girl. Electrician से यदि आईटीआई है तो गर्ल जा सकती हैं और ये सभी ट्रेड हैं दिए हुए हैं, ये सभी ट्रेड गर्ल और बॉय दोनों के लिए हैं। ठीक है, और यदि आपने इलेक्ट्रीशियन से तो वो सिर्फ गर्ल, गर्ल के लिए अलाउ है, गर्ल्स इलेक्ट्रीशियन वाली गर्ल जा सकती हैं लड़कियों के लिए। ठीक है, दोनों के लिए कंपनी में भर्ती है, लड़के भी जा सकते हैं, लड़कियां भी अप्लाई कर सकती हैं, दोनों के लिए कंपनी में वैकेंसी है। तो आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इसके कैंपस प्लेसमेंट में पहुँच अपना परमानेंट कंपनी ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी कंपनी आप लोगों को ये देखने को मिलेगी। पास आउट ईयर भी कंपनी की तरफ से डिमांड है 2021, 22 और 23। ठीक है, ये तीन साल वाले बच्चे इस कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर बच्चों के लिए हायरिंग है, एज ए फ्रेशर आप लोगों को इस कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करना होगा। एज लिमिट 18 से 26 है। जिन बच्चों की एज 18 डॉक्यूमेंट्स में कंप्लीट हो गई हो, 26 से जो है ज़्यादा ना हो, आप चेक कर लीजिएगा। एक से दो दिन भी यदि आपकी ज़्यादा होती है तो आप लोग जो है नहीं जा सकते। मेल और फीमेल दोनों के लिए भर्ती है। ठीक है, लड़कियां भी इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकती हैं और लड़के भी, दोनों के लिए कंपनी की तरफ से नई रिक्वायरमेंट भर्ती निकल कर आ चुकी है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, आप लोग जो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुंचकर अपना इंटरव्यू देने के लिए जा सकते हैं। इसमें जो डॉक्यूमेंट्स कंपनी की तरफ से मांगे गए हैं वो एक लेटेस्ट रिज्यूम मांगा गया है, जिस पर आपका फ़ोन नंबर प्रॉपरली अपडेट होना चाहिए। बहुत से बच्चों का जो मोबाइल नंबर होता है वो रिज्यूम पे जो अब प्रेजेंट में यूज़ कर रहे हैं वो अपडेट नहीं होता है, तो वहाँ से कॉल वगैरह नहीं आ पाती है, दिक्कत समस्या रहती है। एक आपकी ईमेल आईडी और एक फ़ोन नंबर दोनों प्रॉपरली अपडेट होना चाहिए, जिससे कि यदि वहाँ से कोई कॉल वगैरह आप लोगों को आए तो वो डायरेक्ट आप लोगों को जानकारी हो सके। एक जो भी क्वालिफिकेशन है टेंथ प्लस आईटीआई में जो भी ट्रेड मांगे गए हैं तो उस दोनों की आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए।
आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड, चार से पाँच फ़ोटो और बैंक की पासबुक। ये नॉर्मल से सभी डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को तब आप कैंपस प्लेसमेंट कंपनी लगा रही है तो वहाँ पर आप लोगों को अपने साथ लेकर जाने। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप लोग पहुँचें। ये सभी डॉक्यूमेंट्स आप लोग जो फ़ोटो कॉपी अवश्य करा कर ले जानी है। काफ़ी जगह जो है शॉप वगैरह आप लोगों को सर्दी की वजह से नहीं खुल पाती हैं तो काफ़ी बच्चों का इंटरव्यू छूट जाता है। हमारे पास कमेंट थे तो आप लोगों को मैं जानकारी दे दे रहा हूँ, आप लोग फ़ोटो कॉपी घर से ही अवश्य करा कर ले जाएँ। ठीक है दोस्तों, जिन बच्चों ने अभी तक हमारे व्हाट्सअप चैनल को ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो व्हाट्सअप चैनल को अवश्य ज्वाइन कर लें। आप लोगों को काफ़ी सारी जॉब की अपडेट वहां पर भी देखने को मिलेंगी, तो व्हाट्सअप चैनल जो है ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। मैं डेली 10 से 12 जॉब की अपडेट वहाँ पर भी आप लोगों के लिए डालता रहता हूँ, क्योंकि मुझे वीडियो बनाने का इतना कभी-कभी क्या है समय नहीं निकल पाता है, तो मैं डायरेक्ट जो नोटिफिकेशन कंपनी की तरफ से मेरे पास आते हैं तो उनको मैं जॉब के नोटिफिकेशनों को व्हाट्सअप चैनल पे अपने डाल देता हूँ। तो व्हाट्सअप चैनल आप लोग जो अवश्य ज्वाइन कर लें। तो दोस्तों, ये जो कंपनी है वो 31 जनवरी को कंपनी के द्वारा कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है। सुबह नौ बज के तीस मिनट पे इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएंगे। तो जो भी बच्चे जाना चाहते हैं आप लोगों को साढ़े नौ बजे से पहले कैंपस प्लेसमेंट में आप लोगों को पहुंचना है, क्योंकि ये कोई वैसी कंपनी में डायरेक्ट भर्ती तो है नहीं, तो आप लोगों को एक एक करके आप लोग पहुंचते रहें। तो आप लोग एक साथ जब साढ़े नौ बजे इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद आप लोगों के डॉक्यूमेंट्स नहीं लिए जाएंगे और आपका जो है इंटरव्यू छूट जाएगा। तो आप लोग जो है नौ बज के तीस मिनट से पहले आप लोगों को ए एम सुबह मॉर्निंग में आप लोगों को पहुंचना है, अपना इंटरव्यू देने के लिए सारे डॉक्यूमेंट्स अपने जमा कराने हैं, फोटो कॉपी, ठीक है, तो रिज्यूम वगैरह जो भी वो मांगते हैं, तो आपका हंड्रेड परसेंट कंपनी में इंटरव्यू दिया जाएगा। ठीक है, ये जो कंपनी है वो government ITI Maria district Umaria Madhya Pradesh, ठीक है, मध्य प्रदेश में कंपनी के द्वारा कंपनी जा रही है। ये हीरो कंपनी मध्य प्रदेश में जाकर जितने भी मध्य प्रदेश के बच्चे हैं एमपी के, सिर्फ वही इस कैंपस प्लेसमेंट में भाग ले सकते हैं, अदर स्टेट के बच्चे नहीं जाएं। ठीक है, मध्य प्रदेश के जितने भी बच्चे हैं वो इकतीस तारीख को आप लोग उमरिया डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर ये कंपनी के द्वारा कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है। गवर्नमेंट आईटीआई कॉलेज है मारिया डिस्ट्रिक्ट उमरिया में। तो जो भी बच्चे जाना चाहते हैं वहाँ पर जाकर अपना इंटरव्यू दे सकते हैं। ठीक है, इसके मोबाइल नंबर वगैरह आप लोगों को हमारे व्हाट्सअप चैनल पर मिलेंगे। जो बच्चे फ़ोन से जानकारी करना चाहते हैं इस जॉब के बारे में और कुछ जानकारी करना चाहते हैं, फ़ोन नंबर वगैरह सभी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है व्हाट्सअप चैनल का, तो व्हाट्सअप चैनल पर नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। तो वहाँ जाकर जो है अपना नोटिफिकेशन अवश्य एक बार चेक कर लें और एक बार नोटिफिकेशन पढ़कर फ़ोन नंबर वगैरह सभी आप लोगों को वहाँ पर दिए हुए हैं, तो उन नंबरों पर कॉल कर लें, जानकारी कर लें, तब आप इंटरव्यू के लिए जाएँ। हंड्रेड परसेंट फ्री जॉब है, हंड्रेड परसेंट रियल जॉब है, किसी भी बच्चे को किसी भी प्रकार का पैसा वगैरह आप लोगों को नहीं लगने वाला है। हंड्रेड परसेंट फ्री ज्वाइनिंग, यदि आप टेस्ट वगैरह क्लियर कर लें तो हंड्रेड परसेंट फ्री ज्वाइनिंग आप लोगों को इस कंपनी में मिलने वाली है। किसी भी प्रकार का कोई भी पैसा नहीं देना है आप लोगों को। हमारे चैनल पर जितनी भी जॉब मिलेंगी वो सभी फ्री जॉब हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। जो भी नए बच्चे हैं अभी तक नहीं किया हुआ है चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और यदि आप भी हमारे अपने राज्य व शहर के बारे में जॉब की जानकारी चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपने राज्य व शहर का नाम डाल सकते हैं, तब भी वहाँ की जॉब निकल कर आती है। तो मैं कोशिश करूँगा आपके लिए जॉब वीडियो अवश्य लेकर आऊँ।